Hello everyone, welcome to my channel medicine Guru. आज हम बात करेंगे lecope Syrup के बारे में, जो कि बच्चे की मेडिसिन है। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे इस सिरप का यूज़ कब और कैसे करना चाहिए और इसके यूज़ करने के बाद आपके बच्चों को क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और इसकी क्या प्राइस है दोस्तों और इसकी क्या डोज है। आज के इस वीडियो में हम सारी जानकारी एक एक करके आपको बताएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको lecope Syrup के बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और मेरे इस चैनल Medicine Guru को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। lecope Syrup जो कि एक मैनकाइंड का प्रोडक्ट है और इसकी हम कंटेंट की बात करें तो इसमें levocetirize हाइड्रोक्लोराइड होती है। और इसकी प्राइस की बात करें तो ये तीस एम एल की सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे पैंतीस रुपये में मिल जाएगी। अब हम आते हैं इसके यूज़ की तरफ। इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है दोस्तों? lecope Syrup जो कि एक एंटी हिस्टामिन दवा है, इसका इस्तेमाल एलर्जी या फिर एलर्जी के लक्षणों को ठीक करने में इसका यूज़ किया जाता है। और lecope Syrup का यूज़ दोस्तों क्या होता है, मौसम बदलने के कारण बच्चे में एलर्जी हो जाते हैं या फिर सर्दी जुकाम हो जाते हैं तो इसमें इसका यूज़ किया जाता है। और क्या होता है दोस्तों, कुछ मेडिसिन बच्चों को खाने के बाद उसको एलर्जी या कुछ साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं तो इस दवा के बाद एलर्जी ख़त्म हो जाती है। और दोस्तों इसकी हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि इस दवाई को पिलाने से आपके बच्चों को नींद आ सकती है, सुस्ती हो सकती है, कमजोरी हो सकती है या फिर उल्टी आ सकती है। अगर इनमें से आपको कुछ लक्षण दिखते हैं तो इस मेडिसिन का यूज़ करना बंद करें और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों डोज की बात करें तो इसका यूज़ हम एक से ढाई तीन साल तक के बच्चे को ढाई ढाई एम एल पिला सकते हैं और बड़े बच्चों को चार पाँच साल तक के बच्चों को पाँच पाँच एम एल पिला सकते हैं। दोस्तों इसका सेवन देखा जाता है रात के रात में किया जाता है। और दोस्तों बिना किसी डॉक्टर की सलाह से इस मेडिसिन का यूज़ ना करें। धन्यवाद दोस्तों।